सुप्रभात सभी को। आज 17 अक्टूबर 2022 है और अहोई अष्टमी का व्रत है। काफ़ी सर्च करने के बाद मैं इस निष्कर्ष पर पहुँची हूँ कि दो कथाएँ मुझे मेन मोस्ट मिली हैं, तो उन दो को ही लेकर आज बात करते हैं। हिंदू पंचांग के अनुसार कार्तिक माह के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को अहोई अष्टमी व्रत रखा जाता है। इस वर्ष अहोई अष्टमी का ये व्रत 17 अक्टूबर 2022 को रखा जा रहा है। यह व्रत विवाहित महिलाएँ अपने बच्चों के उज्जवल भविष्य के लिए रखती हैं। इस व्रत का हिंदू धर्म में काफ़ी महत्व है। इसमें माता भगवती पार्वती की पूजा अर्चना की जाती है। अहोई माता का व्रत कार्तिक मास की कृष्ण पक्ष की अष्टमी के दिन होता है। इस दिन माताएँ अपने पुत्रों की भलाई के लिए उषा काल मतलब कि भोर सुबह से लेकर गोधुल गोधुली बेला मतलब कि शाम साँझ तक उपवास करती हैं। साँझ के दौरान आकाश में तारों को देखने के बाद व्रत खोला जाता है, तोड़ा जाता है। कुछ महिलाएँ चंद्रमा के दर्शन करने के बाद व्रत तोड़ती हैं, लेकिन इसका अनुसरण करना काफ़ी कठिन होता है क्योंकि अहोई अष्टमी के दिन रात में चंद्रोदय काफ़ी लेट होता है। अहोई अष्टमी व्रत व्रत का दिन करवा चौथ के चार दिन बाद और दिवाली पूजा से आठ दिन पहले पड़ता है। करवा चौथ के समान अहोई अष्टमी उत्तर भारत में ज़्यादा प्रसिद्ध है। अहोई अष्टमी का दिन अहोई आठे के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि यह व्रत अष्टमी तिथि जो कि माह का आठवां दिन होती है के दौरान आता है। करवा चौथ के समान अहोई अष्टमी का दिन भी कठोर उपवास का दिन होता है और बहुत सी महिलाएँ पूरे दिन निर्जला व्रत रखती हैं, मतलब कि, कि जल भी नहीं ग्रहण करती। आकाश में तारों को देखने के बाद ही उपवास तोड़ा जाता है। ये अपने अपने एरिए के हिसाब से भी रखा जाता है। जैसे हमारे इधर हमारा विलेज किल्होड़ा पड़ता है, इसी मोदी नगर के पास, तो वहाँ पर ये व्रत सुबह ही पूजा करके सुबह ही खोल लिया जाता है। जब तक हम पूजा नहीं करते तब तक रखते हैं, अदरवाइज़ जब पूजा कर लेते हैं तो तब व्रत को खोल लेते हैं। और ये हर जगह मोस्ट ये शाम को ही खोला जाता है, तारों को जल दे के या फिर चंद्रमा को जल देकर ही खोला जाता है, लेकिन वो अपने अपने एरिया के हिसाब से होता है। चीज़ें तोड़ दी और मरोड़ दी जाती हैं अपने अपने एरिए के हिसाब से।
अपनी सुविधाओं के हिसाब से। अहोई अष्टमी की पूजन विधि क्या है देख लेते हैं। इस दिन सुबह सवेरे जल्दी उठ जाना चाहिए और नित्य कर्मों से निवृत्त होकर स्नान आदि कर लें। मतलब सब कुछ आप अपना सारा काम खत्म करो, उसके बाद स्नान आदि कर लो। फिर आठ कोष्टक की एक पुतली बनाई जाती है। इसे गोबर या चित्रांकन के द्वारा कपड़े पर बनाया जाता है। इसके पश्चात उसके बच्चों की आकृतियां भी बनाई जाती हैं। इस दिन माताएं अपने बच्चों के लिए पूरा दिन निर्जला व्रत रखती हैं, जैसा कि अभी कहा था, जिसके बाद शाम को या प्रदोष काल में उनकी पूजा की जाती है। जिस करवे में करवा चौथ के दिन जल भरा जाता है, उसी में अहोई अष्टमी के दिन भी जल भरा जाता है। इसके बाद माता की शाम को पूरे विधि विधान के साथ पूजा की जाती है। माँ को फल, फूल और मिठाई का भोग लगाया जाता है। फिर तारों को करवे से अर्घ देकर अर्घ दिया जाता है। व्रत का समापन रात में किया जाता है। फिर अहोई माता की व्रत की कथा सुनी जाती है। इसके बाद ही अन्न जल ग्रहण किया जाता है। दिवाली के दिन करवे के जल को पूरे घर में छिड़क देते हैं। मतलब आज नहीं, दीपावली के दिन इस करवे का जल जो है वो पूरे घर में शुद्ध करने के लिए छिड़क दिया जाता है। इसका शुभ मुहूर्त क्या है? अहोई अष्टमी प्रारंभ तिथि 17 अक्टूबर 2022 सुबह नौ बजकर उनतीस मिनट पर ये शुरू हो रही है। अहोई अष्टमी तिथि समाप्त समाप्त हो रही है मंगलवार 18 अक्टूबर 2022 ग्यारह बजकर सत्तावन मिनट पर ये खत्म होगी। अष्टमी पूजा का शुभ मुहूर्त छः बजकर चालीस मिनट पर है। शाम को छः बजकर चालीस मिनट से सात बजकर अट्ठाईस मिनट तक रहेगा और इसकी अवधि मतलब कि पूजा का समय एक घंटा चौदह मिनट, मतलब इस बीच में सबसे ज़्यादा शुभ रहेगा। तारों को देखने के लिए सांझ का समय सिक्स थर्टी सिक्स रखा है, मतलब इसका मुहूर्त है। अहोई अष्टमी के दिन चंद्रोदय समय बारह छः, बारह बज के छः मिनट पर चंद्रोदय होगा अट्ठारह अक्टूबर के दिन। अगर कोई चंद्रमा को जल देना चाहता है तो फिर वो वेट करेगा। तो ये थी कि पूजा विधि कैसे करनी है, मुहूर्त क्या है, जल किस टाइम देना है, कथा किस टाइम सुननी है और क्या-क्या कैसे करना है। अब आते हैं कहानी पर। इसकी दो कथाएं प्रचलित हैं, शुरू करते हैं। कहानी शुरू करने से पहले पूजन विधि। व्रत की पूजन विधि। अहोई अष्टमी के दिन दोपहर के समय हाथ में गेहूं के सात दाने और कुछ दक्षिणा लेकर अहोई की कथा सुने। जिस टाइम भी आप सुने, जैसे हमारे यहाँ पर सुबह को सुनते हैं, बहुत जगह दोपहर को सुनते हैं और बहुत जगह जब शाम को पूजा करते हैं तभी सुनते हैं। तो अपने अपनी टाइमिंग के, अपने अपने एरिया के हिसाब से आपको करनी है।
अहोई की कथा सुने, फिर अहोई माता की आकृति गेरुआ या लाल रंग से दीवार पर बनाएं। आजकल कैलेंडर आते हैं तो कैलेंडर को दीवार पर लगाएं और तब पूजा करें। सूर्यास्त के बाद तारे निकलने पर माता के चित्र के सामने जल से भरा कलश, दूध, भात, हलवा, पुष्प और दीप प्रज्वलित करें। मतलब कि एक पूरा का पूरा थाल जो भोजन से भरा हो, जैसा कि अपने अपने एरिया के अकॉर्डिंग होता है, ऐसे उसमें खाना, हलवा, पूरी, सब्जी, जो भी आपकी सासू माँ को मोस्टली पसंद हो, लोग उन्हीं को देते हैं। और उसमें पैसे, दक्षिणा जो भी रखनी है वो वो रख कर उनके चरण स्पर्श करके उनको दे दिया जाता है भेंट स्वरूप। अब चलते हैं कहानी की ओर। कहानी नंबर एक। किसी नगर में साहूकार रहता था, मतलब कि एक नगर में साहूकार रहता था, उसके सात पुत्र थे। एक दिन साहूकार की पत्नी खदान में से खोदकर मिट्टी लाने के लिए गई। जो ही उसने मिट्टी खोदने के लिए कुदाल चलाई, त्यों ही उसमें रह रहे स्याऊ के बच्चे बच्चे प्रहार से आहत होकर मृत हो गए। जब साहूकार की पत्नी ने स्याऊ को रक्त रंजित देखा तो उसे बच्चों के मर जाने का अत्यधिक दुख हुआ, परंतु जो कुछ होना था वो तो हो चुका था। यह भूल उसने अनजाने में की थी, अनजाने में उससे हो गई थी। अतः दुखी मन से वह घर लौट आई। पश्चाताप के कारण वह मिट्टी भी नहीं लाई। इसके बाद स्याहू घर जब घर में आई तो उसने अपने बच्चों को मृत अवस्था में पाया। वह दुख से कतार हो अत्यंत विलाप करने लगी। उसने ईश्वर से प्रार्थना की, जिसने मेरे बच्चों को मारा है उसे भी त्रिशोक दुख भुगतना पड़े। प्रार्थना <clears throat> पड़े। इधर स्याऊ के श्राप से एक वर्ष के अंदर ही सेठानी के सातों पुत्रों का कलवित हो गया। का कलवित हो गया मतलब कि वो भी नहीं रहे। इस प्रकार की दुखद घटना देखकर सेठ सेठानी अत्यंत शोकाकुल हो गए, बहुत दुखी हुए। उस दंपति ने किसी तीर्थ स्थान पर जाकर अपने प्राणों का विसर्जन कर देने का मन में संकल्प कर लिया। मन में ऐसा निश्चय कर सेठानी घर से पैदल ही तीर्थ के तीर्थ की ओर चल पड़े। सेठ सेठानी उन दोनों का शरीर पूर्ण रूप से अशक्त न हो गया तब तब तक वे बराबर आगे बढ़ते रहे। जब वे चल, चलने में बिल्कुल असमर्थ हो गए तो रास्ते में ही मूर्छित होकर भूमि पर गिर पड़े। उन दोनों की इस दयनीय दशा को देखकर करुणानिधि भगवान उन पर दया दयार्द हो गए और आकाशवाणी की, हे सेठ, तेरी सेठानी ने मिट्टी खोदते समय अनजाने में ही सेही के बच्चों को मार डाला था, इसलिए तुझे भी अपने बच्चों का यह कष्ट सहना पड़ा। भगवान ने आज्ञा दी, तुम, अब तुम दोनों अपने घर जाकर घर जाकर गाय की सेवा करो और अहोई अष्टमी आने पर विधि विधान पूर्वक प्रेम से अहोई माता की पूजा करो। सभी जीवों पर दया भाव रखो, किसी को भी अहित, किसी का भी अहित न करो। यदि तुम मेरे कहने के अनुसार आचरण करोगे तो तुम्हें संतान सुख प्राप्त हो जाएगा। इस भविष्यवाणी को सुनकर सेठ सेठानी को कुछ धैर्य हुआ और वे अपने, और वो, वे दोनों भगवती का स्मरण करते हुए अपने घर को प्रस्थान किए। घर पहुंचकर उन दोनों ने आकाशवाणी के अनुसार कार्य करना प्रारंभ कर दिया। इसके साथ ईर्ष्या द्वेष की भावना से रहित होकर सभी प्राणियों पर करुणा भाव रखना शुरू किया। भगवत <clears throat> भगवत कृपा से सेठ सेठानी पुनः पुत्रवान होकर सभी सुखों का भोग करने लगे और अंतकाल में स्वर्गवासी हो गए। तो इस तरह ये सेठ सेठानी की एक कथा थी। अब कथा नंबर दो पर चलते हैं। <clears throat> कथा नंबर दो। एक साहूकार के सात बेटे थे, सात बहुएँ एवं एक कन्या थी। उसकी उसकी बहुएँ कार्तिक कृष्ण अष्टमी की अहोई माता के पूजन के लिए जंगल में अपनी ननंद के साथ मिट्टी लेने के लिए गई। मिट्टी निकालने, कोई दीपावली की पूजा कहते हैं तो यहाँ पर कार्तिक कृष्ण अष्टमी की अहोई माता के पूजन के लिए जंगल में अपनी ननंद के साथ मिट्टी लेने के लिए गए। मिट्टी निकालने के स्थान पर ही एक स्याहू की मान में मान थी। मिट्टी खोदते समय ननंद के हाथ से स्याहू का बच्चा चोट खाकर मर गया। स्याहू माता बोली, अब मैं तेरी कोख बांधूँगी, अर्थात अब तुझे मैं संतान विहीन कर दूँगी। उसकी बातें सुनकर सुनकर ननंद ने अपनी सभी भाभियों से अपने बदले में कोख बंधा लेने के लिए आग्रह किया, परंतु उनकी सभी भाभियों ने उनके प्रस्ताव को अस्वीकार कर दिया। परंतु उसकी छोटी भाभी ने कुछ सोच सोच समझकर अपनी कोख बंधवाने की स्वीकृति ननंद को दे दी।
उसके बाद उस सभी भाभी को जो भी स, उस भाभी को जो भी संतान होती वो सात दिन के बाद ही मर जाती। एक दिन पंडित को बुलाकर इस इस बात का पता लगाया गया। पंडित ने मतलब कि उसका सलूशन पूछा गया कि क्या सलूशन होगा। पंडित ने कहा कि तुम काली गाय काली गाय की पूजा किया करो। काली गाय रिश्ते में शाहू की भ्याली लगती है, मतलब कि उसकी सहेली लगती है। वह यदि तेरी कोख छोड़ दे तो बच्चे जीवित रह सकते हैं। पंडित की यह बात सुनकर छोटी बहू ने दूसरे दिन से ही काली गाय की सेवा करना प्रारंभ कर दिया, शुरू कर दिया। वह प्रतिदिन सुबह सवेरे उठकर गाय का गोबर आदि साफ करती, गाय को साफ करती। अपने मन में सोचा कि यह कार्य साफ कर देती, गाय के आसपास भी स्वच्छतापूर्ण माहौल वहाँ पर कर देती। गाय ने अपने मन में सोचा कि यह कार्य कौन कर रहा है, इसका पता लगाऊँगी। दूसरे दिन गाय माता तड़के उठकर क्या देखती है कि उस स्थान पर साहूकार की बहू झाड़ू झाड़ू लगा रही है, सफाई कर रही है। गौ माता ने उसे उस बहू से पूछा कि तू किस लिए मेरी सेवा, इतनी सेवा कर रही है और वह उससे क्या चाहती है? जो कुछ तेरी इच्छा है वह मुझसे मांग ले। साहूकार की बहू ने कहा, साहू माता ने मेरी कोख बाँध दी है जिससे मेरे बच्चे नहीं बचते। यदि आप मेरी कोख खुलवा दें तो मैं आपका बहुत उपकार मानूँगी। गाय माता ने उसकी बात मान ली और उसके साथ उसके उसे साथ लेकर सात समुंदर पार साहू माता के पास ले चली। रास्ते में कड़ी धूप से व्याकुल होकर दोनों एक पेड़ के नीचे छाया में बैठ गई। जिस पेड़ के नीचे वह दोनों बैठी थी उस पेड़ पर गरुड़ पक्षी का एक बच्चा रहता था। थोड़ी देर बाद ही एक सांप आकर उसे उस बच्चे को मारने लगा। इस दृश्य को देखकर साहूकार की बहू ने सांप को सांप से उस बच्चे को बचाया और अपने नीचे छिपा छिपा दिया और छिपा लिया और गरुड़ के बच्चे को मारने से, मरने से बचा लिया। इसके पश्चात उस पक्षी की माँ, उस पक्षी की माँ ने वहाँ रक्त पड़ा देखकर साहूकार की बहू को चोंच मारने लगी। उसे लगा कि साहूकार की बहू ने मेरे बच्चे को मार दिया है। तब साहूकार की बहू ने कहा, मैंने तेरे बच्चे को नहीं मारा, तेरे बच्चे को सांप के डसने से बचाया है। मैंने उसे उसकी रक्षा की है और मरा हुआ सांप डाल के नीचे दबा हुआ है। बहू की बातों से प्रसन्न होकर बोली, तू जो कुछ चाहती है मुझसे मांग। बहू ने कहा, मुझे सात समुंदर पार शाहू माता के यहाँ जाना है, वहाँ तक मुझे पहुँचा दो। तब उस गरुड़ पंखनी ने उन दोनों को अपनी पीठ पर बिठाया और समुद्र पार साहू माता के पास पहुँचा दिया। साहू माता उन्हें देखकर बोली, आ बहन, बड़े दिनों बाद आई है। वह पुनः बोली, मेरे सिर मेरे सिर में जूं पड़ गई है, तू उसे निकाल दे। उस काली गाय के कहने पर साहूकार की बहू ने साहूकार की बहू ने सिलाई और शाहू माता की सारी जुएँ सारी जुओं को निकाल दिया। सहलाई और उन्हें सहलाया और उनके सर से सारी जुओं को निकाल दिया। इस पर स्याहू माता अत्यंत खुश हो, हो गई। स्याहू माता ने साहूकार की बहू से कहा, सात बेटे और सात बहुएं हों। सुनकर साहूकार की बहू ने ने कहा, मुझे तो एक भी बेटा नहीं है, सात कहाँ से होंगे? साहू माता ने पूछा, इसका कारण क्या है? उसने कहा, यदि आप वचन दे तो मैं इसका कारण बता सकती हूँ। साहू माता ने उसे वचन दे दिया। वचनबद्ध करा लेने के बाद साहूकार की बहू ने कहा, मेरी कोख तुम्हारे पास, मेरी कोख माता तुम्हारे पास बंद, बंधी पड़ी है, उसे खोल दें। शाहू माता ने कहा, मैं तेरी बातों में आकर धोखा खा गई, अब मुझे तेरी कोख खोलनी पड़ेगी। इतना कहने के साथ ही शाहू माता ने कहा, अब तू घर जा, तेरे सात बेटे और सात बहुएं होंगी। घर जाने पर तू अहोई अस, अहोई माता का उद्यापन करना, सात सात अहोई बनाकर सात कड़ाही देना। इसमें उद्यापन विधि भी आ गई। कड़ाही देना। उसने घर लौटकर देखा उसके सात बेटे और सात बहुएं बैठी मिली। वह खुशी के मारे भाव विभोर हो गई और बहुत ज़्यादा खुश हुई। उसने सात अहोई बनाकर सात कढ़ाई देकर उद्यापन किया। इसके बाद ही दीपावली आया, दीपावली आई। उसके जेठानियाँ परस्पर कहने लगी, सब लोग पूजा कार्य शीघ्र पूरा कर लो, कहीं ऐसा ना हो कि छोटी बहू अपने बच्चों का स्मरण कर रोना धोना शुरू कर दे, नहीं तो रंग में भंग हो जाएगा। जानकारी करने के लिए उन्होंने अपने बच्चों को छोटी बहू के घर भेजा, चा क्योंकि छोटी बहू रुदन नहीं कर रही थी। बच्चों ने घर जाकर देखा कि वहाँ आटा गूंथ रही है और उद्यापन का कार्यक्रम चल रहा है। इतना सुनते ही सभी जेठानियाँ आकर उससे पूछने लगी कि तूने अपनी कोख कैसे खुलवाई? उसने कहा, साहू माता ने कृपा कर उसकी कोख खोल दी है। सब लोग अहोई माता की जय जयकार करने लगे। जिस तरह अहोई माता ने उस साहूकार की बहू की कोख खोल दी, उसी प्रकार से इस व्रत को करने वाली सभी नारियों की अभिलाषा पूर्ण करें। तो इस तरह अहोई अष्टमी की कथा समाप्त होती है। जय हो अहोई माता।